नमस्कार मैं हूँ आपके साथ नैना और आप देख रहे हैं न्यूस 31 उत्राखंड उत्राखंड में एक तरफ जहां मौसम लगातार करवट बदल रहा है वहीं पहाडों के कई जिलों में बर्कबारी भी होने लगी है आपको बता दे कि कुछ दिनों से नैनिताल जिले में हलकी बारिश और बूंदा बांदी हो रही है जिससे मौसम में बदलाव आने के साथ साथ कडाके की ठंड पड़ रही है वहीं पहाडों के कई लाकों में बर्कबारी भी देखने को मिल रही है जिससे परियाटक लोग भी पहाडों में गिर रही बर्क का लुफ्ट ठाने वहाँ पहुंच रहे हैं तो चलिए आपको भी दिखाते हैं मुक्तेश्वर से बर्कबारी को लेकर समवादाता राके जोशी के साथ हमारी एक खास रिपोर्ट उत्रा घंड में एक बार फिर मौसम ने करवट बदल लिया है आपको वतादे लगातार जिस तरीके से जमाजम जो मुश्वादार बारिस हो रही है तो हम इस समय पहुंचे हुए है मुक्तेशवर पर देख सकता है यहां बरबबारी वी है तो जहां पर तमाम जो सेलानी लोग है उनमें भी काफी उटसाद देखने को मिल रहा है जिस तरीके से लगातार नहीं देख सकते चोटे-चोटे बच्च जो है खेल रहे है बरब के साथ तो लगातार यहां जो है ज फिर्वी से रहा है और से टोटे सre tutte पढ़े दिखाएप जिस तरीके से छोटे चोटे बच्चे देगो कैसे घल रहे है और के से जानेंगे कि खिए और कहां है और कहां जो ए रहते है यह लोग और किस तरीके से इनको मजारसा बेटे कहां से अब लोग कि मैं अध्याइब कैसा लग रहा है यहां पर बरब गिरी तो अच्छा लग रहा है मज़ा आ रहा है हां देख सकते हैं छोटे-छोटे बच्चे हैं जिनको जो बरब मैं खेल रहे हैं काफी उत्सा है इनके अंदर हैं वहां पर हमारे और भी जो लोग है बाई सब कहां से तो हमारा सफर सफल हो गया है क्योंकि यहां बरफ देखने के लिए यहां रहा है हर खबर में होगी हमारी नजर खबरों से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूले